हींग लगे न फिटकरी और रंग आए चोखा। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बगैर कीटनाशक और बगैर किसी स्प्रे के जो पौधों में एफिड्स या इल्लियाँ या कीड़े लगते हैं उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। organic gardening को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर कीजिएगा। इससे पहले कि मैं शुरू करूं, मैं आपसे चाहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर जाइए और क्लिक करिए तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा और जब भी कोई नया वीडियो पोस्ट होगा तो आपको सीधे मिल जाएगा। चलिए तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप बगैर कोई कीटनाशक या स्प्रे का इस्तेमाल करके जो बहुत सारे कीट, इल्लियाँ या एफिड्स होते हैं उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप बगैर किसी इन्वेस्टमेंट के या कोई बगैर किसी लागत के कैसे कई कीटों का और एफिड्स और कई इल्लियों का नियंत्रण अपने टेरेस गार्डन में आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है कि जब भी आप कोई ऐसी चीज़ लगाएं, बेल वाली खास तौर पर, जैसे बीन्स हो गई या कोई और पौधा, तब आप साथ में उसके करेले को भी लगाएं। करेले को जब दोनों पौधे बढ़ जाएंगे तो आप दोनों की बेलों को साथ में एक जगह ऐसी व्यवस्था करें कि दोनों एक ही जगह बढ़ें। तो इससे क्या होगा कि जब दोनों पौधे आपस में बढ़ जाएंगे तो करेले के कड़वे होने के कारण इसमें कीड़े नहीं लगते हैं और इसका फ़ायदा दूसरे पौधों को भी मिलेगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, बीन्स और करेले की जो बेलें हैं आपस में एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हुई हैं और इसके कारण जो बीन्स में जो कीड़े लगते थे वो नहीं है। तो करेले और बीन्स या और किसी पौधे को करेले के साथ में लगाया जाए तो आप आसानी से कीटों का नियंत्रण कर सकते हैं और इसमें आपको ना कोई स्प्रे की ज़रूरत पड़ेगी ना ही किसी insecticide की। तो ये आपको फ्री में एक कीटों से या कीड़ों से निजात पाने का एक फ्री का तरीका है। तो आप ऐसा दूसरे पौधे में भी ट्राई कर सकते हैं।
जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर कुछ एफिड्स मौजूद हैं जो कि इस बीन्स का रस चूस लेते हैं, जिसके कारण से उस पौधे का विकास धीमा हो जाता है। और आप देख रहे हैं कि एक तरह का ये एक शुगर छोड़ते हैं ये एफिड्स, जिसके कारण चींटियाँ इस पौधे पर अट्रैक्ट होती हैं।
तो आप जैसे नीचे देख रहे हैं यहाँ पर एफिड्स या माहू लगे हुए हैं और साथ में आपको चींटियाँ भी नज़र आ रही हैं। तो ये एफिड्स हैं, ये एक तरह का एक सैप छोड़ते हैं या हनी की तरह का, जिसको चूसने के लिए चींटियाँ इस पर आने लगती हैं। तो ये जो एफिड्स हैं ये पौधे को नुकसान पहुंचाते हैं और उसका जो सैप है पौधे का उसको चूस लेते हैं। इसके कारण पौधे का विकास थोड़ा धीमा हो जाता है और पौधा अच्छे से बढ़ नहीं पाता।
और अब मैं आपको ऐसी जगह बताऊंगा जहां पर कोई एफिड्स नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं आप, जैसे यहाँ पर करेला और जो ये सेम है दोनों की बेलें साथ में लगी हुई हैं। तो ये ऐसा तरीका है जिससे आप एफिड्स को बगैर किसी दवा या स्प्रे के आसानी से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर करेले लगे हुए हैं, साथ में ये सेम या बीन्स भी लगी हुई है। तो यहाँ पर आपको कोई एफिड नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि करेला जो रहता है वो टेस्ट में थोड़ा कड़वा रहता है, इसके कारण एफिड्स इसमें नहीं होते हैं।
आपके पौधों में कई कीट, इल्लियाँ या एफिड्स नहीं लगते हैं, क्योंकि करेले के पौधे में कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो कि कीड़ों या इल्लियों या एफिड्स को पसंद नहीं आते, इसलिए वो इसका रस नहीं चूसते हैं। तो दूसरे पौधों की बेल को करेले के साथ चढ़ाने में ये फ़ायदा होता है कि वो आपस में गुत्थम गुत्था हो जाते हैं, करेले की बेल और दूसरे जैसे यहाँ सेम लगी हुई है उसकी बेल। तो इस कारण कीड़े या इल्लियाँ या एफिड्स इसमें नहीं आते हैं, क्योंकि करेले के कंपाउंड में कुछ ऐसा रहता है जो कीड़ों को पसंद नहीं आता है।
मैं अब आपको इस बीन्स के निचला हिस्सा बता रहा हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं एफिड्स लगे हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर जो करेले की बेल थी वो यहाँ पर नहीं है, इस कारण यहाँ पर एफिड्स हैं। और जैसा आपने ऊपरी हिस्से में देखा था जहाँ पर करेले की बेल और इस बीन्स की बेल दोनों साथ में थी, वहाँ पर एफिड्स नहीं थे, क्योंकि करेला का जो टेस्ट रहता है वो थोड़ा कड़वा रहता है, इस कारण से वहाँ पर एफिड्स, इल्लियाँ या कीड़े नहीं लगते हैं। और ये बहुत ही आसान तरीका है और एक फ्री का तरीका है जिससे आप एफिड्स, इंसेक्ट्स और कई जो पौधों को नुकसान पहुंचाने वाले कीट हैं उससे आप बगैर किसी इन्वेस्टमेंट के आसानी से कीड़ों को पौधों से दूर रख सकते हैं।
तो करेले की बेल और अन्य पौधों की बेल को साथ में चढ़ाने का फ़ायदा ये होता है कि इससे आप बगैर किसी खर्चे के कीड़ों और इल्लियों पर नियंत्रण पा सकते हैं। ये बहुत ही आसान और एक ऑर्गेनिक तरीका है जिसमें आपको कीटों के नियंत्रण के लिए किसी दवा, स्प्रे या पैसे की ज़रूरत नहीं रहेगी। एक फ्री तरीका है जिसमें आप कीड़ों पर फ्री में नियंत्रण पा सकते हैं। तो आप इस तरीके को ज़रूर इस्तेमाल करें और आपका अनुभव कैसा रहा उसको जाकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें।
जब आप बीन्स या उसके जैसे किसी बेल वाली सब्जी को लगाएं या फिर कोई ऐसी सब्जी जिसमें बहुत कीड़े लगते हैं या इल्लियाँ लगती हैं, तो आप उन चीज़ों को, कीड़ों या इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए ये स्मार्ट तरीका इस्तेमाल करिए। साथ जब आप बीन्स या और कोई ऐसी सब्जी लगाएं जिसमें बहुत कीड़े या इल्लियाँ लगती हैं, तो साथ ही उसके करेले भी लगाएं और कुछ इस तरह की व्यवस्था करें जिसमें कि हम दोनों बेलों को एक साथ कर दें ताकि उसमें कीड़े कम लगें। ये तरीका बहुत ही कारगर है और इसमें ना कोई हमें किसी दवा की ज़रूरत पड़ती है, ना कोई कीटनाशक की ज़रूरत पड़ती है, ना कोई स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है। ये पूरी तरीके से एक ऑर्गेनिक तरीका है जिसमें हम इल्लियों, कीड़ों या एफिड्स को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं और इसमें हमें कोई खर्चा भी नहीं होता है। तो आप ये तरीका ज़रूर इस्तेमाल करिए और अगर आपके पास कोई ऐसी जानकारी हो तो मुझसे कमेंट बॉक्स में जाकर उसे ज़रूर शेयर करें।
तो ये एक ऑर्गेनिक तरीका है जिसमें हम बगैर कोई कीटनाशक या कोई स्प्रे के एफिड्स या कीड़े मकोड़ों को पौधों से कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही आप इस वीडियो को औरों से शेयर करिए ताकि उनको भी इस तरीके के बारे में मालूम हो और वो भी ऑर्गेनिक तरीके से एफिड्स, इल्लियाँ या कीड़ों का नियंत्रण कर सकें। धन्यवाद, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ।